वहीं जनपद पौड़ी गढ़वाल में एकेश्वर महादेव के तपस्वी स्थल पर पहली बार ईगासर कौथिक मेले का आयोजन किया गया। बता दें कि यह आयोजन मेला समिति द्वारा आयोजित किया गया है। आयोजित ईगासर कौथिक मेले में क्षेत्र के प्रवासियों के साथ ही ग्रामीण लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। मेला समिति के अध्यक्ष नरेंद्र सिंह नेगी ने कहा कि इस आयोजन का मकसद पहाड़ की संस्कृति और परंपरा को बचाए रखने के साथ ही बच्चों को हमारी संस्कृति सभ्यता से अवगत कराना जाए। इसी क्रम में उन्होंने कहा कि जिस तरह से प्रवासी और ग्रामीण लोगों ने पहली बार आयोजित कौथिक मेले को अपना समर्थन दिया है, उससे वह सभी को विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में इसी तरह का मेला क्षेत्र में हर वर्ष आयोजित किया जाएगा। पौड़ी से मुकेश बछेती की रिपोर्ट।
मेला विगत पच्चीस वर्षों से नहीं हो रहा था और कहीं ना कहीं जब हम छोटे थे तो इस मेले में आया करते थे और हमें एक कमी चलती थी कि उसके बाद पच्चीस सालों से विगत पच्चीस सालों से मेला बिल्कुल विलुप्त सा हो गया था। और कहीं ना कहीं जो स्थानीय स्थानीय बेरोजगार होते थे वो कहीं दुकान लगा के, आइसक्रीम दुकान लगा के, चाय की दुकान लगा के, जलेबी की दुकान लगा के यहाँ पे उनका भी जीविका जीविका चलती थी और वो बंद हो चुकी थी। तो हम हमने इसी इसी प्रयास में एक एक मुहिम चलाई कि ईगासर कौथिक को पुनर्जीवित करना है। तो उस आज आज आप देख रहे हैं उसी मुहिम में आज ईगासर कौथिक का ये भव्य कार्यक्रम आप लोगों के सम्मुख है और बेरोजगार लोगों ने भी अपने स्टॉल लगा रखे हैं, चाय की दुकान लगा रखी है, ककड़ी की दुकान लगा रखी है, आइसक्रीम बेच रहे हैं, जलेबी बेच रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो बेरोजगार इस क्षेत्र में बेरोजगार हुआ करते थे और हैं, उन्हें कहीं ना कहीं इस मेले से रोजगार पर्याप्त प्राप्त हो रहा है।
सबसे पहले तो मैं मंदिर समिति के सभी पदाधिकारियों का बहुत धन्यवाद करती हूँ कि आपने हमको जिस तरह से अपना सहयोग दिया इस मेले को आ, सफल बनाने के लिए, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। हमने एक मुहिम चलाई कि जो एकेश्वर महादेव का मेला वर्षों से होता था, लेकिन ये बिल्कुल की कगार पे था और हमने इसलिए इस मेले को कि हमारी जो महिलाएं हैं, स्थानीय महिलाएं, उनको भी आगे बढ़ने का मौका मिल सके। उन्होंने कल इतनी अच्छी अच्छी प्रस्तुतियां यहाँ पे दी, उन्होंने अपनी लोक संस्कृति को बचाने का काम किया। पहले मैं उनको भी इस मीडिया के माध्यम से धन्यवाद देना चाहती हूँ।